नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरीची दोस्त आज आप सभी के लिए जो औशधी लाया हूँ ये बेहद ही स्वादिश्ट और स्वास्त की दृष्टी से बहुत ही लाफकारी औशधी है जेहां अंजीर के बारे में हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में खाया और पस पास्थे लाफ के कारण दुनिया भर में मशहूर है ऐसा माना जाता है कि अंजीर का पोधा दुनिया का सबसे पहले मानो द्वारा उगाया जाने वाला प्लांट है अंजीर में धेर सारे विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट और दूसरे योगी होते हैं जिनके अईरुवेदिक डॉक्टर और हर्बल एक्सपर्स अंजीर का उपयोग शरीर की कई बिमारियों को ठीक करने के लिए करते हैं यदि आपके घर में इसका प्लांट है तो देर मत कीजिए और फ्रेश अंजीर को तोड़ कर खाईए और अगर प्लांट नहीं है तो आप बाज आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इन्हीं बेनिफिट्स के कारण फिक का इस्तेमाल, डाइबिटीज यानिके मधुमेह, हाई ब्लड प्रेशर, कबज, बवासीर यानिकी पाइल्स, नपुन सकता, दमा यानिके स्थमा, ब्रॉंकाइटिस, हाई कोलेस्ट्रोल, विक बोन्स यानिके कमजोर हड्डियों के इलाज में, विकनेस, एनिमिया और कैंसर जैसी प्रोब्लेम्स से बचाव और इलाज के लिए किया जा सकता है, इनके अलावा, इनके कुछ कमाल के ब्यूटी बेनिफिट्स भी होते हैं, जैसे ये त्वचा और बालों को सेहत मन्द रखने मे मदद करती है, ये सारे फायदे हम जो भी आगे आपको बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम फिग में पाए जाने वाले पोशक ततों के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी दे देते हैं, अंजीर के फायदे उसमें पाए जाने वाले पोशक ततों के कारण होते हैं, और बात जब अंजीर की नेचुरल वैल्यू की हो तो ये खजूर जैसे पोस्टिक फल को भी पीछे छोड़ देती है ये एक लो कैलोरी, लो सोडियम और नो कोलेस्टरोल टाइब का फ्रूड है इसमें फैट की मातरा कम और प्रोटीन की मातरा नॉर्मल होती है इन पोशक तत्वों के अलावा इनमें विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट्स और फाइबर की अच्छे मातरा पाई जाती है फिग में B-complex, विटामिन्स जैसे की नियासीन, पाइरोडोक्सीन, फोलेट्स और पैंटोथेनिक एसीड के अलावा एंटियोक्सिडेंट्स, विटामिन्स जैसे की विटामिन A, E और K की प्रचूर मातरा पाई जाती है B-Vिटामिन्स, कार्बोहाइट्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स के मेटाबलिजम में सहायक होते हैं जबकि एंटियोक्सिडेंट्स, विटामिन्स, डाइबिटेज, कॉलेस्ट्रोल, संक्रमर जैसी प्रोब्लेम्स से हमें बचाते हैं इनके अलावा अंजीर में कुछ अच्छे मिनरल्स भी होते हैं जैसे आइरन, कॉपर, पोटेशियम, मैगनीशियम, केलशियम, सेलीनियम और जिंक पैजाते हैं पोटेशियम आपके दिल के गति बनाने के साथ बलर प्रेशर को कंट्रोल करता है कॉपर आपके लाल रख्त कनिकाओं के निरमार के लिए ज़रूरी होता है इसलिए अब आईए हम जानते हैं कि इसके गुण और फायदे क्या हैं आपके स्वास्ते के लिए जिहां अंजीर के गुण और फायदे आप अगर हाई बलर प्रेशर से परिसान हैं और आप बीपी घटाने वाले फूट्स ढून रहे हैं तो फिग आपके लिए बहुत उपयोगी सिध्ध हो सकता है लोग अक्सर नमक अधिक खाते हैं इसलिए उनमें सोडियम की अधिकता और पोटेशियम की कमी हो जाती है जिससे उच्चरक तचाप की प्रोब्लेम पैदा होती है अंजीर में सोडियम ना के बराबर होता है लेकिन पोटेशियम भरपूर मात्रा में पोटेशियम ब्लर्ड प्रेशर को कम करने में बहुत हैं असरदार होता है इसलिए रोजानाइस फुरूट का सेवन करने से आप बीपी भी कंट्रोल कर सकते हैं कोलेस्ट्रोल कम करने की नेचुरल दवा जिहां रिसर्च ने ये पाया है कि फीग में पेक्टिंग नाम का एक साल्यूबल फाइबर पाया जाता है जो कि बलड में कोलेस्ट्रोल को बड़े ही असरदार तरीके से कम करने में सक्षम होता है ये फाइबर आपके द्वारा कोलेस्ट्रोल के अवशोषन को रोकता है जिससे आपके बलड में कोलेस्ट्रोल की कमी हो जाती है जो की एक बढ़िया बात है हम इस फ्रूट को कोलेस्ट्रोल कम करने की एक नेचुरल दवा भी कह सकते हैं इसलिए ये जरूरी है कि अगर आपको अपने कोलेस्ट्रोल लेवल्स नॉर्मल रखने हैं तो आपको रोजाना अंजीर खाने की जरूरत होगी डाइबिटीज को रखे ये कंट्रोल में अगर आपको मधुमेह की शिकायत है और आप अपना बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रखना चाहते हैं तो आप ये जान लीजिए कि दा अमेरिकन डाइबिटीज एसूसियेशन आपको डाइबिटीज मेनेजमेंट के लिए अं प्योगी हैं जो कि हर रोज इंसुलीन के इंजेक्शन लेते हैं अंजीर में पाया जाने वाला पोटेशियम आपके भोजन के बाद बॉडी में शुगर के अवशोशन को नियंतरित करता है जिससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है इतना ही नहीं रिसर्च ने ये भी पताग लगाया है कि इस फ्रूट में पाया जाने वाला क्लोरोजेनिक एसीड डाइप 2 डाइबिटेज में ब्लड गुलुकोज लेवल को कंट्रोल में रखता है इसलिए हम कह सकते हैं हाइन की ये डाइबिटेज के रोग्यों के लिए एक अच्छा फ्रूट है बो परोग शरूप से आपकी बोंस को स्वस्त बनाता है जिहां पोटेशियम केलसियम को शरीर में बनाए रखने के लिए जरूरी होता है इसकी कमी के कारण केलसियम पेशाब के साथ शरीर से बाहर चला जाता है केलसियम की जरूरत बोंस के घनत्वर और मजबूती बढ़ाने क होते हैं इसलिए इस फ्रूट के सेवन से आपकी बूंस हेल्दी और स्ट्रोंग बनती हैं साथ ही ये बुढ़ापे में होने वाली प्रोब्लेम्स जैसे हड्डियों का कमजोर होना पतला होना और ऑस्टोपोरसिस जैसी प्रोब्लेम्स को दूर करने में मददगार होता है दि की दिल की बिमारियों को दूर रखने में लाफदायक होते हैं साथ ही इंटी ओक्सिडेंट हार्ट को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाते हैं इसके अलावाइस फ्रूट के पोटैशियम और मैगनीशियम बलड प्रेशर कम करके हाई बलड प्रेशर से दिल को होने वाले नुकसान से बचाते हैं इतना ही नहीं फीग में मौजूद anti-inflammatory और दूसरे गून आर्टिराइसिस में प्लेक्यू बनने से रोक कर अथेरोस्कलोरेसिस की प्रोब्लिम से बचाते हैं ये सब फायदे मिलकर आपके दिल को स्वस्थ और मजबूत रखने में सहायक होते हैं वजन घटाने में अंजीर का प्रयोग आप जानते हैं कि अंजीर लो कैलोरी और हाई फायवर फ्रूट है इसलिए इसे आप खाकर दूसरी चीजें कम खाते हैं जो कि आपका वेट बढ़ा सकते हैं जिसके फ़ल स्वरूप वेट लोस होता है लेकिन इन्हें ज्यादा नहीं खाना चाहिए यदि आप अपना वेट बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप दिन में दो बार कुछ अंजीर के पिसेज द बढ़ाता भी है और बढ़ाता भी है बस प्रियोग का अंतर आता है आप जानते हैं कि अंजीर जो है वो लो कैलोरी और हाई फाइवर फूड है इसलिए इसे आप खाकर दूसरी चीजें कम खाते हैं जो कि आपका वेट बढ़ा सकती हैं जिसके फल स्वरूप वेट लोस हो अगर आप अपनी आइज की पावर बढ़ाना चाहते हैं तो आपको रोज सुबह उठकर कुछ फिग्स खाने चाहिएं फिग्स में पाया जाने वाला एंटियोक्सिडेंट और विटामिन ए आपके आँखों के रोशनी को बढ़ाते हैं साथ ही बुढ़ापे में होने वाल की समस्या दूर करने में मदद कर सकता है इसका कारण ये है कि फिग में अच्छे लक्सिटिव गुण पाये जाते हैं जिनसे आपकी कब्ज की समस्या दूर होती है आप जानते हैं कि बवासीर अक्सर कब्ज के कारण ही होता है और ये भी सही है कि पाइल्स के कारण भी कॉं ये पाइल्स के रोगयों के लिए वशेश रूप से फायदे मंद होती है। अंजीर के कुछ एक पीसेज को शहद के साथ रोजाना रात को खाने से कब्ज जल्धी दूर होने लगती है। पाइल्स यानि के बवासीर के केस में आपको रोज रात को कुछ फीग के पीसेज पानी में डुबो के रखने और सुबह उठकर खा लेने चाहिए इसी प्रकार सुबह डुबो के रखे हुए पीसेज को शाम को खाना है इससे आपकी समस्या जल्दी दूर होने लगेगी पेट साफ रहने से आपको दूसरी स्टोमक प्रोब्लेम जैसे अपच, बदहजमी, पेट में गैस, पेट दर्द इत्यादी से भी छुटकारा मिलता है इसलिए हम ये कह सकते हैं कि अंजीर एक स्टोमक फ्रेंडली फ्रूट है पेट की सफाई होने के कारण कैंसर करने वाले पदार्थ या तो बोडी के बाहर निकल जाते हैं या फिर इंटियोक्षिडेंट्स के प्रभाव से नश्ट हो जाते हैं इसलिए अंजीर खाने से कूलन कैंसर आत का कैंसर भी नहीं होता है खून की कमी का भी घरेलू इलाज है अंजीर यदि आपके शरीर में खून की कमी यानि की एनीमिया है तो रोजाना फिक खाने से आपकी प्रोब्लेम दूर हो सकती है इस फ्रूट में आईरन और फोलेट की मात्रा अधिक होती है इसलिए ये उनके लिए फायदे मंद है जिन्हें एनीमिया हो पिरियर्ट में खून ज्यादा बह गया हो प्रेगनिंसी और अस्तन पान करवा रही महलाओं के लिए विशेष रूप से उप्योगी है चार से पांच अंजीर के पिसेज को 200 मिले लिटर दूध के साथ बॉयल करके पीने से आपका बलड साफ होता है तथा उसमें व्रिद्ध ही होती है विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर अंजीर को रोजाना रात को दूध में भिंगो के रखें और सुबह उठकर पीलें यह नुस्खा आपके श्टीमिना और पावर को बढ़ाएगा साथ ही आपका एनरजी लेवल भी अच्छा रहेगा इतना ही नहीं ऐसा रोज करने पर आपके मरदाना कमजोरी दूर होगी और आप अपने दामपत्ते जिवन का भरपूर सुख ले सकेंगे एस्ट्रोजन हार्मोन आदमी तथा औरतों दोनों के शरीर में पया जाता है जब हमारी बोड़ी सही तरीके से कार्य कर रही होती है तब यह हार्मोन बिल्कुल सही मातरा में निर्मित होता है और हमें कोई दिक्कत नहीं होती लेकिन हार्मोन का असंतुलन, पोल्यूशन और खराब खान पान के कारण इस हार्मोन की मातरा बोड़ी में अधिक हो जाती है और लेडिस का वजन बढ़ना, मूड स्विंग्स, मेनोपाउज में प्रोब्लेम होना जैसे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कभी कभी तो महिलाओं में स्तनपान और गरभाशे का कैंसर तक हो जाता है फिग में ऐसे गुण पाये जाते हैं जो एस्ट्रोजिन की इस बढ़ी हुई मातरा को कम करते हैं और आपको हिल्थ प्रोब्लेम से बचाते हैं अनार, प्याज, निम्बू, संतरा, अवोकाडो, प्रोणकली, एस्ट्रोजिन को कम करने के गुण पाये जाते हैं अंजीर के पत्तों में कुछ विशेश केमिकल्स पाये जाते हैं जो कि सांस संबंधी प्रोब्लेम्स जैसे की ब्रोणकाइटेस, अस्थमा, इत्यादी के घरलू इलाज में बहुत लाफदायक सिध्धो होत मुसिलेस आपके गले को स्मूथ करके गले के दर्द से रहत दिलाते हैं यह फ्रूट कुकुरखासी में भी अराम दिलाता है जैसा कि आप जानते हैं कि इस फ्रूट में कई कमाल के विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट्स और दूसरे योगिक पाये जाते हैं यह स जबूत, घने, लंबे और शाइनिंग बाल पाने में मदद करते हैं आईए हम कुछ एक फायदे बता रहे हैं जो कि आपके फेस यानि की स्कीन और बालों के लिए होगा फिग में पाये जाने वाले विटामिन्स और मिनरल्स स्कीन को सेहत मन्द रखने में मदद करते हैं त फ्रूट में कमाल के anti-inflammatory गुण पाये जाते हैं जो inflammation को दूर करते हैं जैसे कि आप जानते हैं कि फीक खाने से पेट के प्रोब्लम दूर होते हैं और ऐसा होने से आपकी स्कीन पर पेट की खराबी के कारण होने वाले races, pimples, इत्यादी नहीं होते हैं साथ ही आपकी स्कीन अंदर से स्वस्त और चमकदार बनती है, दही में फीक का पेट मिला लीजिए, इस पेट को अपने चेहरे पर लगा कर थोड़ी देर मसाज कीजिए, कुछ देर बाद यानि कि कुछ एक मिन्टों तक इसे अपने फेस पर छोड़ दीजिए, इसके बाद इसे धो लीजिए, इससे आपकी फेस की स्कीन को पोशन मिलेगा और वो गलोविंग और खुबसूरत हो जाएगी, हमने जो अभी फेस मास्क बताया, इसके अलावा आप अपनी स्कीन को साप करने के लिए फेशियल स्क्रब भी बना सकते हैं, इसे बनाने के लिए दो टेबल स्पून फीग पे इसमें, इसको अपने फेस और दूसरे भाग जैसे कि घुटने, कोहनी, गर्दन और पीठ को स्क्रब करने के लिए काम में लाईए, ये आपकी स्कीन की उपरी, काली और डेड लेयर हटा कर नीची की हेल्दी और साफ लेयर को उजागर कर देगा, ताजे फिग में अच्छ से अदरक पाउडर, थोड़े से निम्बू के रस और थोड़े से बादाम के तेल के साथ मिला कर एक पेस्ट बना लें, इस पेस्ट को 25 मिनट्स अपने चेहरे पर लगा कर रखें और फिर इसे धोलें, ऐसा हपते में तीन बार करने पर आपकी स्कीन टोन और फेर हो साथ ही तवचा में निखार भी आएगा, इस फ्रूट में कुद्रती मॉस्चराइजिंग गुन होते हैं, इसलिए इसे खाने पर आपकी स्कीन चमकदार बन जाती है अंजीर से बालों को होने वाले फायदे के बारे में बात करें तो, इस फ्रूट की एंटियोक्सिडेंट, विटामिन सी और ई, आपके बालों को जड़ने यानि के हेर लोस से बचाते हैं, साथ ही इन्हें साइनिंग और हेल्दी बनाए रखते हैं विटामिन्स और दूसरे मिनरल्स जैसे के मेगनीज इत्यादी आपके सर में खून के दोरे को अच्छा करके आपके बालों को बढ़ने की गती को बढ़ाते हैं, इस फ्रूट में पाये जाने वाला कैलसियम आपके बालों को मजबूती देता है फीग के हेयर फ्रेंडली गुणों के कारण अक्सरी से बढ़िया क्वालिटी के हेयर कंडिशनर्स बनाने में उप्योग किया जाता है, ये कंडिशनर बालों को सीधा मुलायम और घना बनाते हैं, फीग ओयल से बालों की मसाज करने पर वो कूमल मुलायम और अगर आपके बाल सफेद होने की प्रोब्लेम के कारण आपचिंतित हैं, तो आपको ये जानकर खुशी होगी कि फीग में पाये जाने वाले एंजाइम्स आपके बालों के कलर को बनाए रखते हैं, तथा उसमय सफेद होने से रोकते हैं, अगर आपका गला खराब हो गया ह तो हनी के साथ इस फ्रूट का सेवन कीजिए, आपको आराम मिलेगा, अगर आपको माता निकल गई हैं, यानि कि चीकेन पोक्स हो गया है, तो शुरुवात में इस फ्रूट का इस्तेमाल करने पर ये बिमारी आगे नहीं बढ़ पाती है, रुख जाती है, पथरी होने के स् कुछ देर उबाल कर पिएं, आपको आराम मिलेगा, अंजीर के ताजे पत्ते चबाने पर मुंग की बदभू गायब हो जाती है, प्रॉंसिल्स की सूजन से परेशान होने की स्थिती में, आप कुछ फिक्स को पानी के साथ बॉयल करके, इनकी पेश्ट को अपने गले के ब अंजीर के कोमल तने का जूस निकालने और उसे प्रोब्लेम वाली जगह पर दिन में तीन बार लगाएं, कुछ फिक्स को पानी में उबाल कर रोज पीने से कुरेजा प्रोब्लेम में लाफ मिलता है, कुछ अंजीर के पिसेज और कुछ खिश्मीश रोजाना दूद के मलेरिया की प्रोब्लेम दूर हो जाती है, फ्रेश फ्रूट को स्किन पर लगाने से दाने पिमपल्स की प्रोब्लेम दूर हो जाती है, अगर आपके बच्चे के पेट में किड़े हो गए हैं, तो कुछ फिक के पीसे जरात को पानी में डुमबो के रखिए और सुबह इनक अगर आप अत्यधिक मातरा में खाते हैं, तो इसके कुछ एक नुकसान भी होते हैं, उसे भी हमें जानना बहुत जरूरी है, अंजीर को खाने के हजारों फायदे हैं, लेकिन तब जब आप इससे एक निश्चित मातरा में खाएं, अधिक मातरा में खाने पर आपको ये ल रहता है इसलिए रात को इसे खाने से बचना चाहिए या फिर खाएं तो ब्रश करें यादि आपको अंजीर से एलर्जी हो तब आपको इस फ्रूट का सेवन नहीं करना चाहिए आपको सरजरी के पहले और बाद में कुछ दिन तक इस फ्रूट का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए बस ये ध्यान रखिए हर चीज जितने अच्छी होती है तो उसके साथ साथ उसमें कुछ ना कुछ बुरी भी होती है चाहें वो अमरीत ही क्यों नहों इसलिए हर रूज थोड़ा-थोड़ा खाईए और अपना जीवन स्वस्थ बनाईए बहुत ज्यादा मात्रा में इसका प्रियोग ना कीजिए अब जानते हैं कि अंजीर को कैसे खाना चाहिए अंजीर को आप फ्रेश खा सकते हैं और ड्राइ रूप में भी खा सकते हैं हालांकि फ्रेश खाना सेहत के लिए ज्यादा फायदे मंद होता है आप इन्हें अपने सलाद, केक, जैम, आइसक्र इत्यादी में डाल करके इसका स्वास्थ वर्धक गुनों का फायदा उठा सकते हैं तो देखा दोस्तों आप सभी ने ये जो अंजीर था आप सभी के लिए कितना फायदे मंद है बस इसका आप अगर सही इस्तेमाल करते हैं तो हमने जो भी अभी प्रोब्लेम्स बताईं क कि दूर करता है अंजीर इन सारी प्रोब्लेम्स से आप दूर हो सकते हैं बच सकते हैं अंजीर के सेवन से बस इसका सदू पयोग करें यानि कि समुचित मातरा में प्रयोग करें अत्याधिक ना लें फिर आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं और ये बेहद है स्वादिर्ष्ट एक फल होता है तो चलिए अगली कड़ी में हम आप सभी से अब मिलते हैं कुछ एक और महतोपून जानकारियों को ले करके एक और नई औश्रधी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों